स्वागत है आपके अपने चैनल k2 fantasy sports में K F C Big Bash League T twenty Melbourne Renegades versus Brisbane Heat. Date 21 दिसंबर 2022, टाइम दोपहर के एक बज के पैंतालीस मिनट, मैच नंबर 10। मैच वेन्यू की बात करें तो सिमोन्स स्टेडियम जिलांग ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें, जिलांग की पिच बल्लेबाजी के लिए काफ़ी अच्छी है, बाउंड्री छोटी है और बल्लेबाजों को सरफेस से कुछ मदद मिलती है। वेदर रिपोर्ट की बात करें तो जिलांग ऑस्ट्रेलिया में मौसम साफ है। मैच के दिन तापमान उनचास परसेंट आर्द्रता और ग्यारह दशमलव छः किलोमीटर प्रति घंटा हवा की गति के साथ लगभग 24 डिग्री सेल्सियस की उम्मीद है। खेल के दौरान वर्षा की 10% संभावना है। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम के चैनल पर मिलेगा। Toss and playing 11 batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। अगर आपको video अच्छा लगे तो video को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सिमोन्स स्टेडियम स्कोर रिकॉर्ड की बात करें तो टोटल मैच सात खेला गया। बैटिंग फर्स्ट वाले तीन मैच जीते हैं, बॉलिंग फर्स्ट वाले चार मैच जीते हैं। फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर एक सौ तिहत्तर है, सेकेंड इनिंग एवरेज स्कोर एक सौ छिहत्तर है, हाईएस्ट टोटल एक सौ छियानवे है तीन विकेट के नुकसान पर, लोएस्ट टोटल एक सौ पाँच है दस विकेट के नुकसान पर, हाईएस्ट चेस्ट हुआ एक सौ पचहत्तर पाँच विकेट के नुकसान पर, जबकि लोएस्ट डिफेंडेड है एक सौ पचास छः विकेट के नुकसान पर। Melbourne Renegades cricket team injury की बात करें तो इसका अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। Brisbane Heat cricket team injury की बात करें तो इसका भी अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। Melbourne Renegades versus Brisbane Heat dream eleven prediction की बात करें तो मेलबर्न रेनेगेड्स हाल के मैचों में अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं, वे मैच जीतने के प्रबल दावेदार हैं। Melbourne Renegades versus Brisbane Heat head to head की बात करें तो मेलबर्न रेनेगेड्स दो मैच जीते हैं जबकि ब्रिस्बेन हीट एक मैच जीते हैं। मेलबर्न रेनेगेड्स टीम की बात करें तो पहले डबल विन और आखिरी में triple loss. Sam Harper wicket keeper है जो तीन बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, पंद्रह बॉल पर इक्कीस रन की पारी खेले, अस्सी बॉल पर उनतालीस रन की पारी खेले थे, एक सौ बाईस बॉल पर इकहत्तर रन की पारी खेले और आखिरी में उनतालीस बॉल पर इकतीस रन की पारी खेले थे। निक मेडिसन की बात करती है, टीम का कैप्टन है जो अट्ठाईस बॉल पर उनतालीस रन की पारी खेले, उनचास बॉल पर सत्तासी रन की पारी खेले, पचास बॉल पर तिरपन रन की पारी खेले, बावन बॉल पर छत्तीस रन की पारी खेले थे और आखिरी में अड़तीस बॉल पर बीस रन की पारी खेले थे। जेक फ्रेसर मैकगर्क की बात करें तो 18 बॉल पर 24 रन की पारी खेले, 6 बॉल पर 3 रन की पारी खेले, 1 बॉल पर 0 रन की पारी खेले, 14 बॉल पर 18 रन की पारी खेले और आखिरी में 42 बॉल पर 36 रन की पारी खेले थे। एरन फिंच की बात करें तैंतालीस बॉल पर 70 रन नॉट आउट की पारी खेले, सात बॉल पर चार रन की पारी खेले, चौवालीस बॉल पर तिरसठ रन की पारी खेले, बयालीस बॉल पर इकतीस रन की पारी खेले थे और आखिरी में ग्यारह बॉल पर तेरह रन की पारी खेले थे। जोनाथन वेल्स की बात करें तो दस बॉल पर बारह रन की पारी खेले, तीन बॉल पर एक रन की पारी खेले, सैंतालीस बॉल पर बासठ रन की पारी खेले, बारह बॉल पर अट्ठारह रन की पारी खेले और आखिरी में आठ बॉल पर बारह रन की पारी खेले थे। आंद्रे रसेल की बात करें तो सात बॉल पर सात रन की पारी खेले, अट्ठाईस बॉल पर पैंतीस रन की पारी खेले, आठ बॉल पर नौ रन की पारी खेले, दो बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में यह बत्तीस बॉल पर तिरसठ रन की पारी खेले थे। लगातार दो मैच में यह एक एक विकेट निकाले, अगला दो मैच में यह बॉलिंग नहीं किए थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। अकियल हुसैन की बात करें तो नौ बॉल पर तेरह रन की पारी खेले, सात बॉल पर एक रन की पारी खेले, छः बॉल पर नौ रन की पारी खेले, तीन बॉल पर छः रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। पहला मैच में यह एक विकेट निकाले, अगला मैच में तीन विकेट निकाले, अगला दो मैच में यह दो दो विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। विल सदरलैंड की बात करें तो एक बॉल पर एक रन नॉट आउट की पारी खेले, फिर एक बॉल पर एक रन नॉट आउट की पारी खेले, बिरासी बॉल पर उनतालीस रन की पारी खेले, बहत्तर बॉल पर अड़तालीस रन की पारी खेले और आखिरी में आठ बॉल पर दो रन की पारी खेले थे। यह लगातार दो मैच में विकेट लेस रहे थे। अगला मैच में नौ विकेट निकालें, फिर छः विकेट निकालें और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। टॉम रॉजर्स की बात करें तो पहला मैच में बैटिंग का चांस नहीं था, अगला मैच में चार बॉल पर पाँच रन नॉट आउट की पारी खेले, उन्नीस बॉल पर तेईस रन की पारी खेले, तीस बॉल पर अट्ठाईस रन की पारी खेले और आखिरी में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। पहला मैच में यह दो विकेट निकाले, अगला मैच में एक विकेट निकाले, फिर तीन विकेट निकाले, फिर एक विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह तीन विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। कैन रिचर्डसन की बात करें तो पहला मैच में एक विकेट निकाले थे, अगला दो मैच में यह विकेट लेस रहे थे और आखिरी दो मैच में यह एक एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। मुजीब उर रहमान की बात करें तो पहला मैच में एक विकेट निकाले और आखिरी चार मैच में यह विकेट लेस रहे थे। बेंच प्लेयर की बात करें, मैकेंजी हार्वे है, मार्कस हैरिस है, मार्टिन गप्टिल है, शॉन मार्श है, रोवंथा कैलेफोथा है, पीटर हैंड्सकॉम्ब है, कॉडी रॉक्चिसियाली है, डेविड मोडी है, जैक प्रेस्टविज है, जैक इवांस है। ब्रिस्बेन हीट टीम की बात करें तो लगातार पांच लॉस, जॉश ब्राउन दस बॉल पर सात रन की पारी खेले, बारह बॉल पर बाईस रन की पारी खेले थे। यह अपने टीम के लिए बॉलिंग किए थे, जो पहला मैच में यह बॉलिंग नहीं किया और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। मैक्स ब्रायंट की बात करें तो दो बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, तिरपन बॉल पर अट्ठासी रन की पारी खेले, उनतालीस बॉल पर पैंतीस रन की पारी खेले, उनतीस बॉल पर इकतालीस रन की पारी खेले और आखिरी में अट्ठाईस बॉल पर तेईस रन की पारी खेले थे। कॉलिन मुनरो की बात करें तो तीस बॉल पर पैंतीस रन की पारी खेले, सात बॉल पर आठ रन की पारी खेले, एक बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, चौदह बॉल पर तेरह रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। सैम बिलिंग्स की बात करें, दस बॉल पर छः रन की पारी खेले, बारह बॉल पर सात रन की पारी खेले, अस्सी बॉल पर इकहत्तर रन की पारी खेले, बाईस बॉल पर सत्रह रन की पारी खेले और आखिरी मैच में अट्ठारह बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे।
जिमी पेयरसन की बात करें तो यह टीम का कैप्टन है, साथ ही विकेट कीपर भी है, जो 30 बॉल पर 43 रन की पारी खेले, 24 बॉल पर 18 रन की पारी खेले, 35 बॉल पर 42 रन की पारी खेले थे, 10 बॉल पर 4 रन की पारी खेले और आखिरी में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। रॉस वाइटली की बात करें तो 18 बॉल पर 28 रन नॉट आउट की पारी खेले, 8 बॉल पर 14 रन की पारी खेले, 1 बॉल पर 1 रन की पारी खेले, 4 बॉल पर 3 रन की पारी खेले थे और आखिरी में 13 बॉल पर 21 रन की पारी खेले थे। जेम्स बाजले की बात करें तो 20 बॉल पर 19 रन की पारी खेले, उनचास बॉल पर 7 रन की पारी खेले, 4 बॉल पर 6 रन की पारी खेले, तिरपन बॉल पर चौंसठ रन की पारी खेले थे और आखिरी में 44 बॉल पर 31 रन की पारी खेले थे। पहला मैच में यह 2 विकेट निकाले, अगला मैच में विकेट ले रहते हैं, अगला 2 मैच में यह दो दो विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह 1 विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। मार्क स्टेकेटी की बात करें तो पहला मैच में 1 विकेट निकाले थे, अगला मैच में 2 विकेट निकाले, फिर 6 विकेट निकाले, फिर 3 विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह 6 विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। वेवियर बर्टलेट की बात करें तो पहला मैच में बैटिंग का चांस नहीं था, अगला मैच में 18 बॉल पर 12 रन की पारी खेले, 8 बॉल पर 0 रन की पारी खेले, 68 बॉल पर 36 रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। पहला मैच में यह विकेट लेस रहता, अगला मैच में 6 विकेट निकाले, अगला 2 मैच में यह दो दो विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में विकेट लेस रहे थे। मिचेल स्वेप्सन की बात करें तो पहला मैच में 1 विकेट निकाले, अगला मैच में 2 विकेट निकाले थे, फिर 1 विकेट निकाले, फिर 2 विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह 1 विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। मैथ्यू कुहनेमैन की बात करें तो पहला मैच में 3 विकेट निकाले, अगला मैच में 1 विकेट निकाले, अगला 2 मैच में यह दो दो विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। बेंच प्लेयर की बात करें मर्नस लबुसैन है, मट रेंसो है, सैम हैन है, सैम हैजलेट है, उस्मान ख्वाजा है, जैक विदरमथ है, माइकल नासर है, नाथन मकस्विनी है, स्पेंसर जॉनसन है, विल प्रेस्टविज है। फाइनल टीम के अपडेट आपको टेलीग्राम की चैनल पर मिलेगा। Toss and playing 11 batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। आई होप आपको video अच्छा लगा होगा तो video को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप तक नए video का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। प्लेयर की बात करें तो विकेट कीपर से जिमी पेयरसन को रखें, वेस्टमैन से आरन पिंच को रखें, कॉलिन मुनरो को रखें, मैक्स ब्रायंट को रखें और जैक फ्रेजर मैकगार्क को रखें। ऑलराउंडर से आंद्रे रसेल को रखें, निक मेडिसन को रखें और जैक बजले को रखें। बॉलिंग से अकील हुसैन को रखें, मैथ्यू कुहनेमैन को रखें और टॉम स्टीवर्ट रॉजर्स को रखें। कैप्टन की बात करें तो कैप्टन निक मेडिसन है और वाइस कैप्टन अकील हुसैन है। टीम प्रीव्यू की बात करें तो कैप्टन निक मेडिसन है और वाइस कैप्टन अकील हुसैन है। ये फाइनल टीम नहीं है दोस्तों, फाइनल टीम आफ्टर टॉस के बाद दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। अगर अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया तो जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है।